Welcome to SSC Made Easy. आज कई दिनों के बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इश्यू पर एक वीडियो बनाना पड़ रहा है। आप सभी को पता है कि अभी सरकार के द्वारा एक अग्निपथ स्कीम यूज की गई है, लॉन्च की गई है। तो सबसे बड़ा प्रश्न ये है कि क्या आने वाले वक्त में जो एसएससी की परीक्षाएँ कंडक्ट कराई जा रही हैं या सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जितनी भी परीक्षाएँ कंडक्ट कराई जा रही हैं अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस के लिए, क्या वहाँ पर भी इस तरह की अग्निपथ स्कीम या इसी तरह की कोई और योजनाएँ लागू की जा सकती हैं? तो हाँ, बिल्कुल लागू की जा सकती हैं। और मुझे लग रहा है कि जिस तरह से ये सरकार अनएक्सपेक्टेड मूव लिए जा रही है, अनएक्सपेक्ट अनएक्सपेक्टेड स्टेप उठाया जा रही है देश के युवाओं को बर्बाद करने के लिए, इस देश को बर्बाद करने के लिए, तो आने वाले वक्त में भी इस तरह की चीज़ें ज़रूर की जाएंगी और इसके संकेत मिल रहे हैं और बहुत सारी चीज़ें की भी जा चुकी हैं। अभी जो सरकार ने अग्निपथ स्कीम लागू की है उसमें उन्हों उसने सरकार ने कहा है कि अग्निवीर नाम दे दिया गया है सोल्जर्स को, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट के सोल्जर्स, भाड़े के सोल्जर्स बोलना अच्छा नहीं लगता, तो इन्होंने खाली अग्निपथ, अग्निवीर इस तरह का नाम दे दिया है। हम हम जब भी प्राइवेटाइजेशन के बारे में बात करते थे तो एक चीज़ तो कभी किसी ने इमेजिन नहीं की होगी कि कभी आर्मी भी प्राइवेटाइज्ड हो सकती है। ये एक तरह का प्राइवेटाइजेशन है, जो कॉन्ट्रैक्ट का पीरियड है चार साल का, ये एक तरह का प्राइवेटाइजेशन है और ये अभी इनिशियल लेवल पर है। अभी आ, अगर ये इम्प्लीमेंट हो जाता है सक्सेसफुली तो आगे आगे देखिए तो सरकार किस तरह से चीज़ों को और भी बड़े लेवल पर प्राइवेटाइज करेगी। अगर आज सरकार ने आर्मी में ये स्टेप उठा लिया है तो इस बात की पूरी गारंटी कि कल ये सरकार जाके जो स्टेट पुलिस है, जहाँ जहाँ पर भी बीजेपी की सरकार है, स्टेट पुलिस पर भी ये कदम ज़रूर उठाएगी। अगर आर्मी में चार साल के कॉन्ट्रैक्ट पीरियड पर लोगों को हायर किया जा सकता है तो पुलिस में क्यों नहीं किया जा सकता। आर्मी एक सुरक्षा का विषय है, बहुत ही जो देश की सुरक्षा का मामला है, बहुत ही तो अगर आर्मी में चीज़ें लागू की जा सकती हैं तो पुलिस में लागू करना और भी आसान होगा। और अगर आर्मी पुलिस में लागू हो जाती है तो ये जो चीज़ें हैं इसको अलग-अलग जो गवर्नमेंट एग्जामिनेशंस हैं, ग्रुप बी लेवल की, ग्रुप सी लेवल की, ग्रुप डी लेवल पी की, वहाँ पर भी इन सभी चीज़ों को बहुत ही आसानी से लागू किया जा सकता है। आप सभी ने देखा होगा कि एसएससी हो या कोई भी अदर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो, अगर आप गवर्नमेंट जॉब करते हैं, अगर आपका कोई भी दोस्त गवर्नमेंट जॉब करता है, तो वहाँ पे आपने देखा होगा कि प्राइवेट हायरिंग स्टार्ट हो चुकी है। जो बहुत सारे काम होता है, जैसे स्टेनोग्राफर की किसी को ज़रूरत है, एसएससी तो स्टेनोग्राफर की रिक्रूटमेंट कर रही है जिन जिन ऑर्गेनाइजेशन में एसएससी का मतलब जिन जिन ऑर्गेनाइजेशन के लिए एसएससी एग्जाम करवाती है, लेकिन यहाँ पर ऐसी बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन ऐसी हैं कि जहाँ पर जो एसएससी के द्वारा जो एग्जामिनेशन नहीं कराई जाती है, लेकिन वहाँ पर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में ही प्राइवेट हायरिंग की जाती है स्टेनोग्राफर की, एलडीसी की और अलग-अलग काम करने के लिए। और इसको बहुत ही तेज़ गति से बढ़ा भी दिया गया है कि प्राइवेट हायरिंग के लिए दो साल का कॉन्ट्रैक्ट, चार साल का कॉन्ट्रैक्ट, पाँच साल का कॉन्ट्रैक्ट, इस तरीके से काम किया जा रहा है। आप सभी को पता है कि इस सरकार ने अभी हाल ही में कुछ ही दिन पहले रेलवे में लगभग अट्ठानवे वैकेंसीज को ख़त्म कर दिया गया है। अगर ये जो अट्ठानवे हज़ार वैकेंसीज होती तो अगर ये सरकार दे देती किसी को तो कितने परिवारों का भला हो जाता, कितने लोगों का भला हो जाता। इसने रेलवे को भेज दिया, आप सभी को पता है कि रेलवे को थोड़े टाइम बाद, थोड़े टाइम बाद उसका भी जिस तरह का कॉन्ट्रैक्ट बेस पे चीज़ें चल रही थी तो उसको वहाँ पर लागू कर दिया। इसके अलावा जो है, जो पीएससी उस कंपनियाँ थी हमारे देश की, जो महारत्न नवरत्न कंपनियाँ थी, उसको भी धीरे धीरे इन लोगों ने पूरा ख़त्म कर दिया है। तो अब बात आती है कि अगर इतने बड़े लेवल पर प्राइवेटाइजेशन स्टार्ट हो चुका है और थोड़े टाइम के बाद लोग प्रोटेस्ट करने के बाद चीज़ें भूल भी जा रहे हैं, लोगों का शोषण हो रहा है, तो क्या गारंटी है कि आने वाले समय में जो एसएससी वीर इस तरह की चीज़ें नहीं आ सकती कि इंस्पेक्टर जितने भी चाहिए हमें, जो एलडीसी चाहिए तो एलडीसी को प्राइवेट कॉन्ट्रैक्ट बेस पर चार पाँच साल के लिए हायर कर लें, स्टेनोग्राफर को हायर कर लें, जो इंस्पेक्टर चाहिए इंस्पेक्टर को हायर कर लें, तो ये सारी चीज़ें भी तो पॉसिबल हैं, ये सारी चीज़ें भी की जा सकती हैं। आज ही आपको पता है कि एक प्राइवेट ट्रेन शुरू हुई, हर चीज़ का प्राइवेटाइजेशन पॉसिबल है। तो आने वाले वक्त में अगर इस सरकार की तानाशाही इसी तरह से चलती रही और जो देश का युवा आज जो अग्निवीर स्कीम के खिलाफ खड़ा है, जो सर ग्राउंड लेवल पर सरकार के खिलाफ खड़ा है, जो नारे लगा रहा है, प्रोटेस्ट कर रहा है, जो हिंसा हो रही है, ये कोई दूसरे लोग नहीं है, ये युवा वही युवा है जो उन 2019 में देश की सुरक्षा के नाम पर जब मोदी ने एयर स्ट्राइक करवाई थी पाकिस्तान पर, वो सोच देश की सुरक्षा के नाम पर एक सरकार को वोट दिया था, धर्म के नाम पर वोट दिया था। तो ये वही युवा है, आज इनको बात समझ में आ रही है जब इनके ऊपर चीज़ें आँच गिर रही है। तो यही चीज़ें धीरे धीरे हर एक युवा के साथ होने वाली है आने वाले वक्त में। और गवर्नमेंट जॉब का वोट बैंक पॉलिटिक्स पे कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है। मैक्सिमम लोग गवर्नमेंट जॉब की तादाद करने वाले में करोड़ों लोग हैं, लेकिन अगर हम वोट बैंक की पॉलिटिक्स के हिसाब से चीज़ों को देखें तो फिर भी ये जो संख्या है काफ़ी ज़्यादा कम होती है अगर वोट बैंक को हम कंसीडर करें तो। ये सारी चीज़ें चल रही हैं। अगर सही समय पर आ, लोगों के अंदर बुद्धि नहीं आई, मैं सिर्फ ये अग्निपथ स्कीम की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं पूरी गवर्नमेंट पॉलिसीज़ की बात कर रहा हूँ, जिस तरह से ये काम कर रहे हैं, इनकी हर एक पॉलिसी अमीर वर्ग, उच्च वर्ग को ध्यान में रखकर बनाई जा रही है और गरीब वर्ग का बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखा जा रहा है, गरीब और गरीब होता जा रहा है। ये हर जगह कॉस्ट कटिंग की बात कर रहे हैं कि कोई भी डिपार्टमेंट हो वहाँ पर कॉस्ट कटिंग की जाए। अगर आपको कॉस्ट कटिंग ही करनी है, आपको पेंशन से इतनी ही प्रॉब्लम है, गवर्नमेंट जॉब से आपको इतनी ही प्रॉब्लम है, तो ये सारी चीज़ें नेताओं पर भी तो लागू की जा सकती हैं। आ, एक ही नेता आ, दो दो तीन तीन पेंशन ले रहा है और उसकी पेंशन काफ़ी ज़्यादा करोड़ों में लाखों में वो पेंशन उठा रहा है। उसके घर का भी, उसके घर का जो एक नेता होता है उसके घर का जो बिजली का बिल आता है वो करोड़ों में लाखों में आता है। तो मतलब करोड़ों रुपए तो आप एक नेता की पेंशन के पीछे खर्च कर रहे हैं, तो उसके वो सारी चीज़ें इन लोगों को दिखाई नहीं देती, अपने लिए ये स्कीम नहीं बनाते हैं। इनके जो बेटे होते हैं, अभी हाल ही में देखा होगा कि कुछ मिनिस्टर्स के जो बेटे थे उन्होंने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया और विदेशों से, और लोगों ने और उन मिनिस्टर्स ने जो अपने बेटों की ग्रेजुएशन की फ़ोटोज़ थी वो सोशल मीडिया पे डाली। तो आप समझ सकते हैं कि इस देश को बर्बाद करके अपने बच्चों को विदेशों में पढ़ाया जा रहा है, अपनी पेंशन बंद नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो कुछ गिनी कुछ थोड़ी बहुत जो सैलरी, ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय को ऐसा तो है नहीं करोड़ों की सैलरी देते हैं, कुछ हज़ार रुपये की, बीस हज़ार की, पंद्रह हज़ार की, तीस चालीस हज़ार रुपये की सैलरी मिल रही है, ये लोग उसको भी ख़त्म कर रहे हैं। गवर्नमेंट की कोई भी एक स्कीम जो लागू होती है, मान लीजिए हाईवे का कोई कॉन्ट्रैक्ट है, कोई रोड का कॉन्ट्रैक्ट है, बगीचों का कॉन्ट्रैक्ट है, पंद्रह हज़ार करोड़, तीस हज़ार करोड़, पचास हज़ार करोड़ इस लेवल पर फंड दिया जाता है। और इन सारे फंड में से आधा का आधा फंड जो है, जो बिचौलिए, गवर्नमेंट के लोग, अंदर के मिले हुए लोग, ऊपर के ऑफिसर सब खा जाते हैं। तो अगर इस लेवल पर करप्शन वहाँ पर हो रहा है तो इनको मुझे नहीं समझ में आता कि ये कॉस्ट कटिंग से कितने पैसे बचा लेंगे। ये मुझे लगता है कि सिर्फ और सिर्फ बर्बाद करने का, इस देश को बर्बाद करने का एक ठेका है जो इस सरकार ने उठा रखा है। हो सकता है कि आपको मेरी बातें बुरी लगे, लेकिन अब इसमें कुछ मैं कर नहीं सकता। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।